Hello friends, welcome again to my channel. आज हम बनाएंगे चुकंदर की दाल। ये सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है और आपके ब्लड को भी बढ़ाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी रेसिपी को और आप अंत तक देखना ज़रूर। तो यहाँ पे हमने लिया है तुअर दाल। इसको हम अच्छे से दो तीन पानी से धुल कर और डालेंगे प्रेशर कुकर में। तो यहाँ पे हमने एक कटोरी लिया है तुअर की दाल और इसको धुल कर हम डाल देंगे प्रेशर कुकर में। गैस पे रखेंगे और पानी जितनी दाल होगी उससे दुगना पानी डालें जिससे कि बाहर ना निकले ज़्यादा। और इसमें हम डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार और हल्दी पाउडर डालेंगे थोड़ा सा, आधा चम्मच लगभग। और यदि आपका प्रेशर कुकर कुछ सीटी ख़राब करता है तो उसमें आप हल्का सा तेल डाल सकते हैं। देखिए यहाँ पे दाल हल्की सी बाहर भी दिख गई है, निकल आई है इसका पानी। तो दाल में दो तीन सीटियाँ आ जाएंगी तो दाल अच्छे से पक जाएगी। तब तक हम तैयारी करते हैं अपने सब्ज़ी बनाने की, जो कि हम इसमें मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे हमने फ्राई पैन में डाला है थोड़ा सा तेल और इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ दो प्याज। प्याज का स्वाद दाल के दोगुना करेगा, इसलिए प्याज ज़रूर डालें। और प्याज डालेंगे तो टेस्ट तो अच्छा आएगा ही और बिल्कुल फ्राई दाल का मज़ा मिलेगा, ढाबे वाली दाल जैसा। तो प्याज को फ्राई कर लेंगे हल्का हल्का, जब इसका रंग बदलने लगे तो इसमें और मसाले डालेंगे। तो थोड़ी सी हरी मिर्च कटी हुई डाली है, यदि आप स्किप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। और इसके साथ हम डालेंगे यहाँ दो तीन कटे हुए टमाटर हैं जिनके छिक्कल हमने उतार दिए हैं टमाटर के। टमाटर को आलू की तरह छील लिया है, फिर गले हुए टमाटरों को हमने इसमें डाला है और इसी प्याज के साथ ये अच्छे से गल जाएगा बहुत जल्दी। यदि छिक्कल उतार देते हैं तो वो टमाटर नुकसान भी नहीं करता है। और इसी के साथ हम डालेंगे दो चुकंदर। ये दो चुकंदर थे जिनको हमने बारीक बारीक क्रश कर लिया है, मतलब कटर में काटा है इसको हमने, चॉपिंग कटर में। तो ये बहुत बारीक कट गया है और या तो आप इसको कद्दूकस कर सकते हैं, ग्रेट कर सकते हैं। ग्रेट करेंगे तो भी ये बहुत बारीक हो जाएगा। और इन सबको मिलाकर इसमें डालेंगे हम हल्का सा नमक। नमक डाल देंगे तो चुकंदर अच्छे से और बहुत जल्द ही पकेगा। तो यहाँ पे हम सबसे पहले डाल रहे हैं नमक। और नमक उतना ही डालना है जितना कि सब्जी है, क्योंकि दाल में नमक पड़ चुका है, इसलिए इसमें इतना ही नमक डालेंगे। और टमाटर हमने इसलिए डाले हैं कि दाल में मिठास ना रहे, जैसे कि चुकंदर हल्का मीठा होता है, तो इसमें हम डालेंगे नमक और टमाटर। और इसको हमने ढक दिया है और दाल खोल कर देखी, देखिए दाल बिल्कुल अच्छे से पक गई है और पानी की मात्रा इसमें बाद में बढ़ाई जाएगी। तो यहाँ देखिए चुकंदर भी पक गया है और टमाटर भी अच्छे से बिल्कुल मिक्स हो गए हैं। देखिए टमाटर को गलाना ज़रूरी है क्योंकि बड़े-बड़े टमाटर जब दिखते हैं तो वो दिखने में अच्छे नहीं लगते, इसलिए टमाटर भी साथ में गल जाएगा तो बेहतर लगेगा। और डालेंगे हल्का सा काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा जीरा पाउडर और इसको हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। चुकंदर मेरा गल गया है और इसमें अब हम डालेंगे अपनी पकी हुई दाल।
चुकंदर हमारे रेड ब्लड सेल्स को बढ़ाता है, इसलिए चुकंदर को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। और ये किसी बहाने सैलड में, दाल में, सब्ज़ी में या फिर कोई नाश्ते में ज़रूर यूज़ करना चाहिए। तो देखिए दाल में अब हम बढ़ाएँगे थोड़ा सा पानी और याद रहे कि गर्म पानी बढ़ाएँगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो यहाँ पे हमने गर्म पानी थोड़ा सा डाल दिया है और जितनी पतली दाल आपको पसंद हो उतना पानी आप डालिए। तो पानी डाल दिया है और इसको हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे जिससे कि एक अच्छा सा इसमें बॉयल आ जाए। तो जब ये उबलने लगेगी तो इसको दोबारा खोल के देखेंगे। अब ये दाल मेरी तैयार है बिल्कुल। देखिए दाल और पानी एक में अच्छे से मिक्स हो गया है। इसका कलर थोड़ा रेड हो जाता है लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी दाल ये लगेगी आपको। और यहाँ पे अब इसका तड़का बनाएंगे। तो पैन में हमने लिया है थोड़ा सा घी और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा। और डालेंगे थोड़ी सी हींग। और जब ये चिटकने लगे तो इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी लाल मिर्च खड़ी। तो लाल मिर्च खड़ी हमने डाल दी है और इस जो तड़का है, इस तड़के को हम डाल देंगे दाल में। तो मेरी चुकंदर मिक्स दाल तैयार है और आपको ये वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और आने वाली वीडियो के लिए आप बेल आइकन बटन को ज़रूर दबाएं। और इसको दाल को सर्व करने से पहले इसमें डाल डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया। और आप सब भी बनाइए, खाइए और एंजॉय करिए। आप सभी को जय Shri Krishna. Thank you for watching.